आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अप्रयोग का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अप्रयोग का अर्थ समझते हैं। अप्रयोग का अर्थ होता है प्रयोग न होना, यानी कि इस्तेमाल न होना। तो अप्रयोग का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा प्रयोग, और प्रयोग का अर्थ होता है उपयोग या इस्तेमाल। तो आइए अब हम अप्रयोग और प्रयोग को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि कुछ मशीनें प्रयोग में रहनी आवश्यक होती हैं क्योंकि लंबे समय तक अप्रयोग की वजह से उनमें खराबी आ सकती है। यानी कि कुछ मशीनें ऐसी होती हैं जिनका अगर आप इस्तेमाल ना करें तो वो ख़राब हो जाती हैं या उनमें जंग लग जाता है या किसी तरीके की दिक्कतें आ जाती हैं जिसकी वजह से उन्हें बाद में चलाना मुश्किल हो सकता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।